प्रीवियस मार्केट एनालिसिस वीडियो में मैंने आपको क्लियर कट बोला था और मैंने आपको दो लेवल दिए थे। पहला लेवल था ये लेवल, जहाँ पे मैंने बोला था आपको शॉर्ट करने के लिए और टारगेट दिया था यहाँ पे प्रीवियस डे लो। और दूसरा लेवल था हमारा बाइंग जोन, जो कि ये लेवल था, ठीक है। मैंने इस पर भी आपको क्लियर कट और अग्रेसिवली बाइंग करने के लिए बोला था।
सेल करना पसंद करूंगा। और ये वाला जोन है, अगर प्राइस यहाँ पे आ जाता तो मैं यहाँ पे बाइंग प्लान करूंगा। ये मेरा कल के लिए देना, अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता और यहाँ पे मुझे प्राइस मिलता तो मैं श्योरली बाई करूंगा।
अब देखिए जो शॉर्ट वाली जो ट्रेड थी वो तो एक्टिवेट नहीं, क्योंकि प्राइस हमारा सीधा गैप डाउन ओपन हो गया, ठीक है। तो ये वाली ट्रेड तो नल एंड वॉइड हो गई। उसके बाद प्राइस ड्रॉप हुआ, हमारे लेवल पे आया और एक रिकवरी दिखाई। ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, पाँच मिनट के चार्ट पे काफ़ी तेज़ एक रिकवरी आई। ये वाली, ये वाला मूव काफ़ी तेज़ था, ठीक है। तो अभी मैं सब कुछ डिलीट कर देता हूँ, जो कि जितना भी मैंने एनालिसिस किया हुआ है, और अभी आपके सामने एक फ्रेश एनालिसिस करूँगा। और ये वीक, ये जो एनालिसिस होगा ये हमारा नेक्स्ट वीक के लिए होगा। इंपॉर्टेंट लेवल आपको बताऊंगा और मार्केट का मैं आपको बाइस बताने की कोशिश करूंगा कि जो हमारा मार्केट का बाइस है वो कहाँ रहने वाला है। अगर आपको एक बार बाइस थोड़ा क्लियर हो गया तो यहाँ पे आपकी जो समस्याएं वो कम हो जाएंगी, क्योंकि आपको पता है कि ओवरऑल मार्केट कहाँ जाने वाला। पुल बैक्स और रिट्रेसमेंट को छोड़ दें तो यहाँ पे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि भाई जो हमारा प्राइस है वो किधर जाने वाला है। तो आप उससे आ, अपनी ट्रेड प्लान कर सकते हो और इवन अगर आप स्टक हो किसी ट्रेड में तो उससे भी आपको थोड़ा सा छुटकारा मिल जाएगा। तो अभी मैं इन सब आ, जो प्रीवियस एनालिसिस है उनको डिलीट कर देता हूँ ताकि हम एक फ्रेश एनालिसिस कर सकें, ठीक है। और यह जो ये एनालिसिस होगा इसको हम मंथली, वीकली और उसको मतलब बड़े टाइम फ्रेम से छोटे टाइम फ्रेम पर लेके आएंगे, ठीक है। उल्टा करेंगे हम, लोग छोटे टाइम फ्रेम से एनालिसिस करते हैं और बड़े टाइम फ्रेम की तरफ जाते हैं, हम बड़े टाइम फ्रेम से छोटे टाइम फ्रेम के पास आएंगे। देखिए हमारा मंथली चार्ट है, ठीक है। और अगर आप मंथली चार्ट को देखें तो ये हमारा करंट मंथ है, ये हमारा प्रीवियस मंथ था, ये उसका हाई हो गया और ये उसका लो हो गया, ठीक है। तो ऑलरेडी हम क्या कर चुके हैं, जो ये हमारा मंथली हाई है, प्रीवियस मंथ हाई है, उसका जो हाई है उसको हम स्वीप कर चुके हैं। अगर आप देख रहे होगे तो मतलब हम यहाँ की लिक्विडिटी ले चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। और आप देख सकते हैं उसकी लिक्विडिटी को ग्रैब करने के बाद में प्राइस तिरपन हज़ार तीन सौ बासठ से ड्रॉप होके बावन हज़ार छः सौ साठ का अभी करंट प्राइस है। अगर आप लो देखेंगे तो इक्यावन हज़ार नौ सौ तिहत्तर का, मतलब यहाँ पे सोलह सौ पॉइंट का फॉल ऑलरेडी आ चुका है। अगर आप टॉप से देखें तो यहाँ की एक लिक्विडिटी ग्रैब हो चुकी है, तो अभी ये लेवल हमारे लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। शॉर्ट करना था तो यहीं पे करना था, ठीक है। तब से मैं बोल भी रहा था कि यहाँ पे आपको बाइंग नहीं करनी है। उसके बाद अगर हम वीकली चार्ट पे देखें, उसके बाद अगर कोई इंपॉर्टेंट लेवल है तो काफ़ी दूर है, बट इम्पॉर्टेंट लेवल है जो कि ये है हमारा एक हमारा वॉल्यूम इम्बैलेंस आप इसको बोल सकते हैं, ये अवेलेबल है बट अभी काफ़ी दूर है, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा साइड में रखते हैं अभी। देखिए अगर हम वीकली चार्ट को एनालिसिस करें, वीकली चार्ट को, तो यहाँ पे आपको अगर हम देखें तो ये हमारा वीक जो है वो ख़त्म हो चुका है, ये वाला, ठीक है। इस फ्राइडे हमारा ये वाला वीक ख़त्म हो चुका है। तो इसका जो टॉप है, ठीक है, हाँ, इसका टॉप और हाई यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाता है। जो ये इसका हाई है ये इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो हम इसको मार्क कर लेते हैं वीकली हाई, ठीक है। ये हो गया हमारा वीकली हाई और इसको हम लिख देते हैं मंथली हाई, ठीक है। तो ये हमारा टॉप जो हो गया वीकली हाई हो गया और ये जो हो गया हमारा वीकली लो हो गया, डब्ल्यू एल डाल देते हैं इसको, ठीक है। तो ये हमारे दो लेवल हो गए जो कि इंपॉर्टेंट लेवल हैं। तो नेक्स्ट वीक के लिए जो इंपॉर्टेंट लिक्विडिटी ग्रैब होगी वो फ़िलहाल के लिए यहाँ की हो सकती है, ठीक है। तो ये दो लेवल आप नोट डाउन कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल हो जाते हैं, ठीक है। लेवल इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं, अगर प्राइस को करना होगा तो, अगर उसको ऊपर जाना होगा तो इस लो की लिक्विडिटी ग्रैब करके ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ये इस पॉइंट ऑफ व्यू में मैं इसे इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। बाकी और भी अगर हम कुछ देखेंगे कुछ बचा हुआ है प्राइस का वीकली टाइम फ्रेम पे, तो अगर मैं एनालिसिस करूँ तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट पार्ट है नहीं अभी, ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम पे कि भाई कुछ ऐसा एफ ई जी अवेलेबल हो, ठीक है ना। एक आप इस वाले एफ ई जी को बोलेंगे बट ये कवर्ड है पूरा, एंगल्फ टाइप बना रखा है, तो इसकी इस कैंडल की कोई भी वैल्यू नहीं और इस कैंडल से हमारा, और अगर इससे भी देखेंगे तो ये भी कोई हमारा एफ ई जी अवेलेबल नहीं है। एफ ई जी को यहाँ पर इस वीक ने ओवरलैप कर रखा है, तो हम पहले ही इसको हम मार्क कर चुके हैं, ठीक है। तो वीकली, वीकली चार्ट पे दो लेवल इंपॉर्टेंट है, एक ये वाला और एक ये वाला। ये वाला हमारा मंथली गैप इम्बैलेंस था, तो इसको हम थोड़ा बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है, इसको भी हम छोड़ देते हैं। अब आता हमारा डेली टाइम फ्रेम, जिस पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइम फ्रेम हो जाता है। अब मैंने आपको बताया ये हमारा मंथली है, ये ऑलरेडी स्वीप हो चुका है, ठीक है ना, अब तक उसके ऊपर क्लोज नहीं दे पाया। ये हमारा हो गया वीकली हाई और ये हो गया हमारा वीकली लो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम डेली टाइम फ्रेम पे देखें, हाँ, तो यहाँ पे जो अभी हमारा जो एज ऑफ now जो सिनारियो चल रहा है, क्या लेवल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो एक हमारा जो ये वीकली लो था वो ये वाला, ये वाला ये इंपॉर्टेंट हो रहा है, और एक यहाँ पे वीकली हाई ये इंपॉर्टेंट तो है ही। अगर हम डेली कैंडल के हिसाब से देखें तो आ, यहाँ पे कल आ, इसने रिवर्सल दिया था यहाँ से, उसका भी मैं अभी आपको डिस्क्राइब करूँगा, छोटे टाइम फ्रेम पे आपको क्लियर कट पता लगेगा। बट एज ऑफ now अगर मैं देखूँ तो क्या लेवल इंपॉर्टेंट निकल के आ रहा है, तो देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे भी एक हमारा वॉल्यूम इम्बैलेंस बन रहा है, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है हमारा, अगर प्राइस को ऊपर जाना है तो इसको ब्रीच करना पड़ेगा। ये बहुत, ये एक्ट एज ए बैरियर यहाँ पे काम करने वाला है। और जो ये जो ये वाला लेवल था वो भी नल एंड वॉइड हो चुका है। मैं आपको छोटे टाइम फ्रेम पे दिखाऊंगा क्यों हो चुका है, ठीक है। तो इसको मैं छोटे टाइम फ्रेम पे ही डिलीट करूंगा। तो जो एक इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ रहा है वो ये है गैप इम्बैलेंस, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। सॉरी मैं वॉल्यूम इम्बैलेंस बोल रहा हूँ, गैप इम्बैलेंस मैंने गलती से बोल दिया। तो एक ये लेवल हो गया हमारा इक्यावन हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, और एक ये लेवल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ, ये जो हमारा यहाँ पे वॉल्यूम इम्बैलेंस है, ये डिसाइड करेगा कि प्राइस हमारा इस वीकली हाई की लिक्विडिटी को ग्रैब करेगा या इस लो की लिक्विडिटी को ग्रैब करेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल ये हो जाता है और आप देख सकते हैं कि इसी को टैप करके प्राइस हमारा डाउन भी गया है, ठीक है ना। तो आ, इसको हम थोड़ा सा और छोटे टाइम फ्रेम पे देखेंगे और कुछ अगर इंपॉर्टेंट लेवल निकालने की कोशिश करें तो देखिए ये वाला जो लेवल है जो ड्रॉ हो रखा है ये छोटे टाइम फ्रेम का, बट यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता दूँ कि ये ये देखिए यहाँ पर ये वाला जो लेवल है ये भी एक हमारा ऑर्डर ब्लॉक है, उसको भी टैप करके प्राइस हमारा ऊपर गया है, ठीक है। तो अभी हम आ, अगर देखें तो ये लेवल इंपॉर्टेंट है, बाकी अभी हम छोड़ देते हैं इसको भी, ठीक है ना। आ, अभी हम फोर आवर पे चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। देखिए फोर आवर पे मैंने आपको बताया था कि गैप इम्बैलेंस है, उसी को टैप करके प्राइस ऊपर गया था, ठीक है। अभी मैं इसको डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ये टैप हो चुका है, अब इसकी कोई वैल्यू बची नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे ये भी टैप ऑलरेडी हो चुका है, बट यहाँ पे क्या है, रिजेक्शन दिखा रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ अब क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए आपके लिए लेवल इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये वाला लेवल सीरियसली बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है फोर आवर पे। मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे। यहाँ पे आ, देखिए देखिए मैं आपको अगर यहाँ पे एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी बनती है इस प्राइस पे तो नो डाउट आपको ये वाला टारगेट देखने को मिलेगा इक्यावन हज़ार नौ सौ इक्यानवे का। ये आपको टारगेट देखने को मिल जाएगा जल्दी अगर शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी बनती है। वो छोटे टाइम फ्रेम पे कंफर्म होगा, ठीक है, मंडे को कंफर्म होगा, पता लगेगा कि प्राइस क्या करना चाहता है, क्या बिहेवियर है, ठीक है। तो देखिए अगर प्राइस यहाँ से रिजेक्शन ले रहा है और यहाँ पे प्रॉपर एमएसएस कर रहा है, फिजिको टैप कर रहा है, तो आप कोई डाउट नहीं है कि प्राइस यहाँ तक जाएगा, ठीक है। बट अभी क्या है, ये जो लेवल है इसके लिए बहुत बड़ा बैरियर बनने वाला है आने वाले टाइम में, ठीक है। तो यहाँ पे आ, अगर हम थोड़ा सा और इसको डीपली एनालिसिस करें, अगर हम फोर आवर को देखें कि और भी क्या इंपॉर्टेंट है, अगर ये लेवल भी ब्रीच हो जाता है तो फिर हमारे पास क्या रह जाएगा। सोचने वाली बात यह है कि हम फिर करेंगे क्या। तो ये एक पूरा एक ऑर्डर फ्लो यहाँ पे हमारा बना हुआ है, ठीक है ना। तो देखिए फिर ये भी लेवल एक इंपॉर्टेंट हो जाएगा, बट पहले इसको टूटने दीजिए तब हम लंबा एनालिसिस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फोर आवर का मैंने आपको लेवल बता दिया कि लेवल इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम वन आवर पे जाते हैं तो वन आवर पे आपको कुछ ऐसी पिक्चर नज़र आएगी, ठीक है। थोड़ी सी जितना छोटे टाइम फ्रेम पे जाओगे तो आपको क्या है थोड़ा सा नॉइज़ बढ़ता चला जाएगा चार्ट पे, बट छोटा टाइम फ्रेम भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है जब आप एनालिसिस करते हो। देखिए ये वाला टैप हो चुका है ऑलरेडी। देखिए यहाँ पे ये वाला लेवल बन रहा है। फिर अगर आप छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे, वन आवर टाइम फ्रेम पे जाएंगे, तो ये वाला लेवल यहाँ पे गैप क्रिएट कर रहा है, गैप इम्बैलेंस क्रिएट कर रहा है, जो कि मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, मैंने आपको पहले ये वाला लेवल दिया था फोर आवर का, ये इंपॉर्टेंट है, और ठीक है उसके बाद अगर लेस इंपॉर्टेंट लेवल है वो ये वाला है वन आवर का। ऑब्वियसली छोटे टाइम फ्रेम के लेवल इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते, तो ये वाला लेवल भी क्या है, इंपॉर्टेंट है बट लेस इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, ठीक है। तो आप इसको आ, करना, बट ऐसा नहीं कि ये टूट जाएगा तो हम तुरंत बाइंग की ट्रेड डाल देंगे और यहाँ पे आ, कि हमारा टारगेट तो यही आने वाला है, नहीं, ये पूरा एक्ट एज ए बैरियर करने वाला है, काम करने वाला है, ठीक है। तो अगर हम इसका मीन थ्रेशोल्ड निकाल दें तो मीन थ्रेशोल्ड बैठता है इसका कितना, मीन थ्रेशोल्ड बैठेगा ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है ना। तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, यहाँ पे इस बैरियर को डिलीट कर देता हूँ। तो देखिए ये पूरा जो बैरियर है, आप ऐसे समझ लीजिए हिंदी मतलब सिंपल भाषा में कि बिल्कुल ये जो पूरा लेवल है, अगर प्राइस ऊपर जाएगा तो ये इसे बैरियर की तरह काम करेगा और यहाँ पे आपको शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, मैं ये बोल रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखते हैं और छोटे टाइम फ्रेम पे कि कुछ क्लियर होता है या नहीं, बट मैं अभी यहाँ पे आपको छोटे टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे अगर हम और इम्पोर्टेंट लेवल देखें तो वही लेवल निकल के आ रहा है इंपॉर्टेंट। ये वाला अब लेवल ख़त्म हो चुका है, इसको अब टेंशन मत लो। अगर प्राइस देखिए, अगर प्राइस यहाँ से रिजेक्शन लिया तो आपको ये वाला टारगेट कंफर्म देखने को मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। मार्केट को रोकने वाली कोई भी पावर नहीं है यहाँ पे, तो प्राइस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, कंफर्म मिलेगा, ठीक है। तो अभी मैं थोड़ा सा छोटे टाइम फ्रेम में चलता हूँ, थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पे स्विच करता हूँ। तो सेम वही कहानी बन रही है। ये हो गया हमारा वॉल्यूम इम्बैलेंस, ठीक है। ये वाला पार्ट टैप हो चुका है। अगर आप इस प्राइस को देखेंगे तो यहाँ पे हमारा स्विंग लो है और यहाँ पे हमारी सेल साइड लिक्विडिटी इंतज़ार कर रही है और यहाँ पे हमारी बाइंग साइड लिक्विडिटी इंतज़ार कर रही है, ठीक है। तो ये लेवल इंपॉर्टेंट हो भी जाता है क्योंकि अगर आप देखेंगे तो इसके नीचे जस्ट एक एफ है, तो शायद ऐसा भी हो सकता है इसको टैप करके एफ को टैप करे, ठीक है ना। तो खैर अभी हम इतना दूर का एनालिसिस नहीं कर रहे, अभी हम केवल इसको फोकस कर रहे हैं, ठीक है ना, इस वाले लेवल को फोकस कर रहे हैं। तो 15 मिनट पे भी कुछ ऐसा क्लियर कट नज़र नहीं आ रहा। देखिए मैंने आपको उस दिन भी बताया था कि यहाँ के 30 मिनट के एक एफ टैप है, ऑर्डर ब्लॉक टैप है, यहाँ से फॉल आ सकता है, उसके बाद फॉल आया भी, ठीक है ना। तो मैंने आपको यहाँ भी बताया था कि आपको यहाँ पे बाइंग तो करना भी मत, सुसाइड हो जाएगा अगर आप बाइंग करोगे, ठीक है। तो अभी भी ऐसा नहीं है कि अभी आप सोचो कि बाइंग कर लोगे, नहीं। अभी यहाँ पे देखो अगर चार्ट हमारा क्लियर कट कुछ नहीं बता रहा तो आपको मार्केट से दूर रहना है। देखो सीधी बात है, अगर नहीं बता पा रहा मार्केट, अगर चार्ट नहीं बता पा रहा इसका मतलब यहाँ पर गड़बड़ चल रही है, मैनिपुलेशन हो रहा है, ठीक है ना। तो आपको उस टाइम पे दूर होना है। जब मुझे समझ में ना आता मैं तो दूर हो जाता हूँ, ठीक है ना। क्योंकि जब देखो बाइंग, बाइंग में डाउट हो रहा है, टॉप पे बैठे हो, ठीक है ना, और सेलिंग कंफर्म हुई नहीं है, तो आप फिर क्या करोगे? तो आपको बाहर ही बैठना पड़ेगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो अगर मैं देखूं तो थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम तक मुझे जो सेलिंग लेवल मिल रहे हैं दोस्तों वो ये मिल रहे हैं, ठीक है। ये आप या इसको सेलिंग लेवल मान सकते हो, मैं रेड कर देता हूँ इसको, ठीक है ना। ये सारे सेलिंग लेवल मैं दे रहा हूँ आपको, ठीक है। ये आप ये मतलब बाइंग लेवल है, क्योंकि जहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करेगा, आ, ऐसा हो जाए कि प्राइस बाई गैप डाउन हो जाए बहुत बड़ा और इसको बिल्कुल बिल्कुल ख़त्म कर दे, तो फिर तो कोई दिक्कत है ही नहीं। बट अगर प्राइस यहाँ पे जा रहा है तो आपको एक ड्रॉप देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आपके सेलिंग लेवल मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट लेवल है, ऊपर जाने में बैरियर देने वाले मार्केट को, ठीक है। ये वाला टारगेट आप निश्चिंत होकर होल्ड रखें। अब देखिए फिफ्टीन मिनट पे मैं देखूँ, फिफ्टीन मिनट पे अगर मैं देखूँ तो फिफ्टीन मिनट पे ये भी सेम कहानी बोल रहा है, सेम कहानी है बिल्कुल, कुछ भी अलग अंतर नहीं है। ये लेवल अगेन इंपॉर्टेंट हो जाता है, अगेन इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। देखिए जो मैं आपको ये बात और बता दूँ, जो ये वाली लिक्विडिटी है ना, ये ये वाली, ये ये जो है, ये नीचे वाली, ये वाली, ये वाली, शायद एक आध लिक्विडिटी यहाँ पे भी बनेगी, तो ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट लिक्विडिटी नहीं है और ये बिल्कुल हंट होने वाली है, ठीक है ना। अगर प्राइस यहाँ से ड्रॉप होगा तो ये लिक्विडिटी हंट होगी, ये वा, ये हंट होगी, फिर ये हंट होगी, और मेजर जो लिक्विडिटी टारगेटिंग है वो ये होगी। यहाँ पे छोटे प्लेयर्स को निकाला जाएगा, मेन जो लिक्विडिटी है वो ये वाली है। तो आप ऐसे में सोचना ये सपोर्ट बन रहा है, अगर प्राइस ड्रॉप होता है तो भाई ये सपोर्ट है, यहाँ से निकल जाएगा मार्केट, नहीं निकलेगा, ठीक है ना। यहाँ पे छोटे मोटे बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं, जो बड़े लोग हैं वो इधर ही बैठे हुए हैं, ठीक है। तो फिफ्टीन मिनट पे भी वही कहानी है, प्राइस को आप आने दो, यहाँ पे प्राइस एक्शन बनाने दो, फिर हम देखेंगे कि करना क्या। अगर हम पाँच मिनट पे जाएं, इससे नीचे नहीं जाएंगे, ठीक है। तो सेम कहानी बन रही है, ठीक है ना। शॉर्टिंग लेवल आपके यही है, ठीक है ना, यहाँ से आपको शॉर्ट करना है, ठीक है। आ, अब देखिए यहाँ पे क्या मैंने आपको शॉर्टिंग ही बता रहा हूँ मैं तब से, ठीक है, क्योंकि बाइंग नहीं दूंगा, क्योंकि बाइंग लेवल भी जब तक बाइंग लेवल में प्राइस नहीं आएगा तो बाइंग लेवल देने का मतलब नहीं है। तो देखिए अगर आप मैंने इतना बताया तो बोलोगे आप बाइंग कहाँ करनी है, तो देखिए यहाँ पे आपको रिस्क लेना बनता है। यहाँ पे अगर प्रॉपर, प्रॉपर सेटअप बनता है एफ ई जी का, ऑर्डर ब्लॉक्स का, तो यहाँ पे आपको बाइंग करनी है। ये लेवल है बाइंग के और ये लेवल है सेलिंग के, ये फिक्स है। अब देखिए बहुत से लोग बोलते हैं कि सर आपका तो स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, मतलब देखो क्या होता है, मैं आपको यहाँ पे लेवल बता रहा हूँ, बट मुझे पता है कि भाई मुझे कहाँ पे क्या एंट्री करनी है। मेरा ऐसा नहीं है कि ये वाला लेवल दे दिया और यहीं पे मैं आपको ट्रेड, मैं खुद अपनी ट्रेड पंच कर दूंगा। उसका भी एक सर्टेन रूल्स हैं, रूल्स पे आता मार्केट तो वही हम करते हैं। तो ऐ-, ऐसा आपको भी करना है। लेवल देखो मैंने आपको लेवल बता दिए कि ये आपको एक हल्का सा बेनिफिट देगा कि हाँ कि भाई लेवल, ये वाला लेवल इंपॉर्टेंट बाइज आपको बता दिए कहाँ पे है।
कहाँ पे मार्केट रहने वाला। तो ऐसा ही होता है, एग्जैक्ट मार्केट नहीं चलता कि कोई भगवान का भाई तो नहीं है कि बिल्कुल एग्जैक्ट बता देगा यहीं पिन पॉइंट से गिर जाएगा ना। मैंने फ्यूचर देख रहा था, एक हम एक एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं, मार्केट को समझने की कोशिश करते हैं, प्राइस कर क्या रहा है वो समझने की कोशिश करते हैं, किसको ट्रैप करने की कोशिश कर रहा है वो हम समझते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो यही होता है हमारा जो भी एनालिसिस, इसलिए इसको एनालिसिस बोला जाता है, आ, वरना शॉर्ट ही बोला जाता है कि भाई श्योर है प्राइस वहाँ जाना ही जाना है, ठीक है। तो ये पूरा एनालिसिस है, बाइंग होगी इस लेवल पे, पर अभी हम यहाँ पे बाइंग की सोचेंगे, पहले ये लेवल हिट होने दो। तो अभी तक हम इसी को टारगेट लेके चलने के, ये टारगेट हमारा क्या होना चाहिए, हिट होना चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट्स में।